नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 30 जुलाई 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। देखिए आज तीन ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस करूंगा। रीजन बताता हूं। एक आर्टिकल पेगासस से रिलेटेड है, Pegasus the epoch of cyber weapon. तो साइबर वेपन की कैटेगरी में पेगासस कितना ऊपर है इसके बारे में एक व्यू पॉइंट दे रखा है। सेंसेशनल प्रकार की चीजें बता रखी हैं। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से तो ज्यादा कुछ आपको बताया नहीं है, गॉट it. तो दैट, दैट इज वाई मैं इस चीज को यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ, जो कि पेगासस के बारे में हम लोग काफी बात कर चुके हैं। दो तीन दिन पहले भी मैंने इसके रिस्पेक्ट में आर्टिकल डिस्कस किया था, तो that's why I am skipping it intentionally है। एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सनसनीखेज प्रकार की इंफॉर्मेशन है। अगर आप चाहते हो कि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन एक अलग वीडियो में आपको मिले तो मैं दे दूंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं देने में। नेक्स्ट, ये वाला आर्टिकल मैं बोलूंगा कि this is important from the perspective of exams. थोड़ी सी इंफॉर्मेशन रिपीटेड है बट थोड़ी नई इंफॉर्मेशन भी यहाँ पे दी गई है। नई इंफॉर्मेशन दी गई है किस रिस्पेक्ट में, तो भाई ये ट्रैफिकिंग के रिस्पेक्ट में दी गई है। देखिए ट्रैफिकिंग हमारे देश में एक बहुत बड़ी परेशानी है और ट्रैफिकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन यूपीएससी में बनेगा, आप कह सकते हैं इसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं। हमारे देश में कितनी एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट्स काम कर रही हैं, कितनी एक्चुअली में अब तक होनी चाहिए थी, एनआईए का क्या रोल होने वाला है। और ये आर्टिकल इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये जो व्यू पॉइंट्स आए हैं वो जस्टिस मदन बी लोकर साहब की तरफ से आए हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट के फॉर्मर जज भी रह चुके हैं और अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ फिजी के जज हैं। और श्रुति नारायण जी ने यहाँ पे इनपुट्स दिए हैं, ये दिल्ली बेस्ड लॉयर हैं। तो इस आर्टिकल में जो पॉइंट बताए गए हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक आर्टिकल शेयर्ड वैल्यूज, अभी शेयर्ड वैल्यू वाला आर्टिकल मैं स्किप कर रहा हूं। रीजन भी कल के करंट अफेयर्स में जो कुछ भी बताया बस सेम उठा के चेप दिया गया है। इस पर्टिकुलर एडिटोरियल में कुछ भी यहाँ पे नया नहीं है। तो यहाँ पे एंटोनी ब्लिंकन साहब ने आके क्या कहा, उसके बदले में जयशंकर साहब ने क्या जवाब दिया, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को जस्टिफाई करना, हमारे इंटरनेट बैन्स को जस्टिफाई करना, वही सब चीजें यहाँ पे बताई गई हैं। Nothing new, so not discussing. Vaccinating the young, ये एक आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, एक इंपॉर्टेंट व्यू पॉइंट यहाँ पे नजर आ रहा है। देखिए जो लोग 18 साल से ज्यादा की उम्र के हैं उनका वैक्सीनेशन तो देखिए शुरू हो चुका है। अब सवाल ये उठता है कि जो 18 साल से कम की उम्र के हैं उनका वैक्सीनेशन कब शुरू होगा। तो अभी के लिए भारत में 18 साल से कम के जो बच्चे हैं उनके लिए कौन-कौन सी वैक्सीन प्रयोग बनाई जा रही है, मतलब उनको कौन-कौन सी वैक्सीन दी जा सकती हैं, ये वैक्सीन कितनी इफेक्टिव होने वाली हैं, और क्या इंडिया के प्रेजेंट वैक्सीनेशन की स्ट्रैटेजी और पेस को देखते हुए ये ज्यादा सही नहीं होगा कि हम पहले एडल्ट पे ध्यान दें ना कि बच्चों पे। बच्चों पे यहाँ पे ध्यान क्यों जा रहा है? क्योंकि भाई बच्चों की स्कूल बंद है, स्कूल बंद होने की वजह से उनकी क्वालिटी एजुकेशन कॉम्प्रोमाइज हो रही है और नाना प्रकार की प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो हम अगर वैक्सीन दे देंगे तो जल्दी स्कूल जाने लगेंगे, सब कुछ ओपन हो जाएगा। एक व्यू पॉइंट ये दिया जा रहा है। लेकिन ऑथर का ये भी यहाँ पे बोलना सही है कि आप सब कुछ ओपन नहीं कर सकते, स्कूल वगैरह ओपन नहीं कर सकते, क्योंकि स्कूल ओपन करके इन्फेक्शन ना फैलाने के लिए सिर्फ बच्चों की आबादी नहीं, एडल्ट्स का भी वैक्सीनेट होना जरूरी है।
तो यहाँ पे जो सबसे पहली प्रायोरिटी है वो ये है कि भैया पूरा देश का वैक्सीनेशन होना जरूरी है, तब चीजें नॉर्मल हो पाएंगी। इसलिए पहले एडल्ट वैक्सीनेशन पे फोकस करो, फिर बच्चों वाले वैक्सीनेशन पे जाओ। ऑलरेडी 18 साल से ज्यादा वालों का वैक्सीनेशन नहीं करवा रहे हो, बच्चों को भी इंक्लूड कर दिया तो ठीक तरीके से काम नहीं कर पाओगे। कुछ इस प्रकार का व्यू पॉइंट ऑथर दे रहे हैं, तो इस व्यू पॉइंट को देखेंगे। ठीक है, अफगानिस्तान तालिबान काबुल लौट के आ रहा भैया, तालिबान तो डिस्कस इतना किया है तालिबान को क्या ही आपके साथ और डिस्कस करूं, तो स्किपिंग दिस आर्टिकल। हाँ, एक ये आर्टिकल मैं कहूंगा इंपॉर्टेंट है, in the interest of public. ये एक मैं कहूंगा कि it's a very important view point, क्योंकि देखिए पढ़े लिखे लोगों के सामने ये चैलेंज नहीं आ रहा है, लेकिन जो थोड़ा पढ़े लिखे कम, पढ़े लिखा नहीं बोलना चाहिए, कह लीजिए कंजर्वेटिव थॉट प्रोसेस। अभी हुआ ये कि Meghalaya की सरकार ने एक नियम कानून बनाया, उन्होंने बोला कि भाई जो लोकल टैक्सी ड्राइवर हैं, दुकान वाले हैं, ये सब अपना काम तब कर सकते हैं, ये सब दुकान वगैरह तब खोल सकते हैं, टैक्सी तब चला सकते हैं जब ये अपनी वैक्सीनेशन लगवाएंगे। अब आपको पता है Meghalaya नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है, नॉर्थ ईस्ट एक ट्राइबल सोसाइटी है, ट्राइबल सोसाइटीज थोड़ी सी कंजर्वेटिव होती है और इन कंजर्वेटिव सोसाइटीज में कोरोना का टीका ये जल्दी लगवाना नहीं चाह रहे, कोरोना वैक्सीनेशन जल्दी कराना नहीं चाह रहे। आज की डेट में आपने यूट्यूब में भी बहुत सारे ऐसे एड्स देखे होंगे जहां पे वैक्सीनेशन को लेके अवेयरनेस फैलाने की कोशिश की जा रही है। कुछ दिन पहले मैंने ऐड देखा था, घड़ी डिटर्जेंट का शायद ऐड था, जहां पे वैक्सीनेशन के अवेयरनेस की बात की जा रही है। तो जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, अभी भी हमारे देश में ऐसे बहुत से तबके हैं, ऐसी बहुत सी आबादी है जो कि वैक्सीन लगवाने के प्रति उतनी फोर्थ कमिंग नहीं है, वो अभी भी वैक्सीन लगवाने में घबरा रहे हैं। अब देखिए, घबराहट नॉर्मल है, आपकी बॉडी में आप अपने आप को फिट फील करते हो कि आपकी बॉडी में कोई नया लिक्विड एंट्री मारेगा तो थोड़ा तो आपको लगेगा। अभी दो दिन पहले जब मैंने वैक्सीन लगाई तो एक सेकंड को तो मेरे दिमाग में भी आया कि यार ये क्या डाल रहे हैं लिक्विड, यार ये क्या इंजेक्शन लगा रहे हैं, जबकि मैं इतना पढ़ा रहा हूँ और इतनी अवेयरनेस रखे बैठा हूँ, लेकिन फिर भी एक बार को तो इंसान के दिमाग में आ जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। थोड़ा बहुत नर्वस होना is not a problem, but बिल्कुल ही एक आप कह लो कि एक प्रेजुडाइज बना के बैठ जाना कि ये वैक्सीनेशन ठीक नहीं है, गलत है, ये भी सही नहीं है। तो महाराष्ट्र की हाई कोर्ट का यहाँ पे क्या व्यू पॉइंट है, महाराष्ट्र की सरकार का यहाँ पे क्या व्यू पॉइंट है, सॉरी Meghalaya, Meghalaya की हाई कोर्ट का क्या व्यू पॉइंट है और Meghalaya की सरकार का क्या व्यू पॉइंट है, और क्या सरकार जबरदस्ती पब्लिक के ऊपर वैक्सीनेशन इंपोज कर सकती है? ये मिलियन डॉलर क्वेश्चन है यहाँ पे। क्या सरकार जबरदस्ती पब्लिक के ऊपर वैक्सीनेशन इंपोज कर सकती है? इस मिलियन डॉलर क्वेश्चन को यहाँ पे खंगालने की कोशिश करेंगे। तो ये आर्टिकल्स है और इन्हीं आर्टिकल्स में ठीक-ठाक हमें समय लगने वाला है। आगे बढ़ने से पहले अपने मेंबर्स का यहाँ पे स्वागत कर लेते हैं दोस्तों, देखते हैं मैं किसने किसने ज्वाइन किया है। तो कविता सिन्हा ने हमको ज्वाइन किया है, सुमन सिंह ने हमको ज्वाइन किया है, वैष्णवी साहू ने हमको ज्वाइन किया है, लक्ष्मी प्रिया दत्ता ने हमको ज्वाइन किया है, संध्या रवानी ने हमको ज्वाइन किया है, लव इज लाइफ ने हमको ज्वाइन किया है, शशांक तिवारी ने हमको ज्वाइन किया। शशांक तिवारी का ये सेकंड मंथ है as a member, welcome Shashank. Devashish Thakur ने हमको ज्वाइन किया, देवाशीष ठाकुर का भी ये सेकंड मंथ है as a member, welcome Devashish. And Vishal Jha, Vishal Jha ने भी हमको ज्वाइन किया, विशाल झा का भी ये सेकंड मंथ है as a member, so welcome Vishal. फिर एम बाजार ने हमको ज्वाइन किया, तनुजा, तनुजा सुशिंद्रन ने हमको ज्वाइन किया। तो Vishal Jha, Devashish Thakur and Shashank Tiwari, I welcome you all three, second month as a member, thank you so much. और उसके साथ साथ जो हमारे नए सब्सक्राइबर्स ने हमको ज्वाइन किया है, तो तनुजा है यहाँ पे, एम बाजार है, लव इज लाइफ, संध्या है, लक्ष्मी प्रिया है, फिर वैष्णवी, सुमन, कविता। मैं आप सबका स्वागत करता हूं as a member on this channel. Thank you so much for the continued support. आप लोग ज्वाइन करते रहिए, मतलब जो लोग के लिए पॉसिबल हो वो लोग ज्वाइन करते रहिए। Okay, it definitely inspires a lot, क्योंकि देखिए मॉनेटरी फैक्टर भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस video को शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस video को पहुंचाएं। जो लोग नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं कोई बात नहीं, आप गुरु दक्षिणा कम से कम शेयर करके दे सकते हैं। देखिए क्वालिटी कंटेंट आपको मिल ही रहा है, ऐसा तो है नहीं कि कंटेंट में किसी भी प्रकार की कोई कमी है। डेली के बेसिस पे NCERT की भी, स्टैटिक की भी मैं तीन चार वीडियोस डालता रहता हूँ, एक बैलेंस में चीजें करने की कोशिश कर रहा हूँ जैसे तैसे काम करके। तो आप वीडियोस डेफिनेटली शेयर करते रहो। Harshit Dwivedi डॉट कॉम पे डेली बेसिस पे जाके आप करंट अफेयर्स भी पढ़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, लेक्चर की पीडीएफ वहां पे आपको मिल जाएगी। तो पहला article in the interest of public में बोलूंगा, सबसे जबरदस्त और सबसे इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। Compulsory vaccination is legal and does not violate anyone's rights. देखिए अभी recently Madras, sorry Meghalaya high court, बार बार मद्रास दूसरा नाम बोल रहा हूं, registrar general versus state of Meghalaya, ये केस पहुंचा Meghalaya की हाई कोर्ट में। और यहां पे Meghalaya की हाई कोर्ट ने स्टेट की, मतलब Meghalaya के स्टेट के एक डिसीजन को यहां पे रद्द कर दिया। Meghalaya के स्टेट का डिसीजन क्या था? Meghalaya की सरकार ने बोला कि भैया जो शॉपकीपर हैं, लोकल टैक्सी ड्राइवर्स हैं, ये पहले कोविड नाइनटीन की वैक्सीन लेंगे और कोविड नाइनटीन की वैक्सीन लेने के बाद ही इकोनॉमिक एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो सकते हैं। ऐसा यहाँ पे Meghalaya की सरकार ने बोला। Meghalaya की हाईकोर्ट ने बोला भाई ये क्या मजाक कर रहे हो आप, मतलब आप किसी को काम करने के लिए रोक दे रहे हो इस बेसिस पे कि वो वैक्सीन नहीं ले रहा है। तो Meghalaya की हाई कोर्ट का बोलना है कि Meghalaya की सरकार का ये decision, this is a violation of right to privacy, life, personal liberty and livelihood. ऐसा यहाँ पे किसने बोला? ऐसा यहाँ पे बोला Meghalaya की हाई कोर्ट ने। Meghalaya की हाई कोर्ट ने बोला कि देखो आप जबरदस्ती नहीं कर सकते लोगों के साथ, समझ गए। तो भैया Meghalaya की सरकार ने लोगों को जबरदस्ती Vaccination कराने के लिए हो सकता है ये बोला कि भैया इकोनॉमिक एक्टिविटी करनी है तो पहले वैक्सीन लो। Meghalaya की हाई कोर्ट ने इंटरवीन किया तो उसके बाद Meghalaya की सरकार के पास ज्यादा ऑप्शन बचा नहीं। Meghalaya की सरकार ने अपने आप को बचाने के लिए क्या बोला कि भाई देखिए हमारा जो ये ऑर्डर था ये डायरेक्टरी था, it was not mandatory, मतलब हम आपको डायरेक्शन दे रहे थे, ऐसा कोई जरूरी नहीं। अब समझिए जुडिशरी और आपकी सरकार, अब यहाँ पे आपको एक पॉइंट समझना पड़ेगा कि जुडिशरी के काम करने का तरीका और सरकार के काम करने का तरीका अलग होता है। सरकार पॉपुलिस्ट तरीके से काम करती है। पॉपुलिस्ट समझते हो? मतलब सरकार जनता को खुश करने के तरीके से काम करती है और सरकार इस बात को ज्यादा अफोर्ड नहीं कर सकती कि जनता नाराज हो जाए, क्योंकि उनको हर पांच साल के बाद इलेक्शन में कंपीट करना है और अपनी सरकार बनानी है। अभी जनता नाराज हो जाएगी तो इलेक्शन में वोट कौन देगा। लेकिन जब बात आती है जजेस की, जब बात आती है जुडिशरी की, तो जुडिशरी को अपनी सीट पे बैठने के लिए, Meghalaya हाई कोर्ट के जजेस को अपनी सीट पे बैठने के लिए किसी प्रकार के इलेक्शन की जरूरत नहीं है। अब सोचिए, अगर यहाँ पे महाराष्ट्र की सरकार सच में लोगों को वैक्सीन दे के उनके अंदर इम्यूनिटी लाने की कोशिश कर रही हो, तो उसने बड़ी मुश्किल से एक स्ट्रांग नियम कानून निकाला हो कि भाई काम करना है तो वैक्सीन लगवाओ। तो अभी इतना टफ डिसीजन लिया भी हो, जब जुडिशरी ने उस डिसीजन को वायलेट कर दिया, तो यहाँ पे महारा-, ये Meghalaya की सरकार के पास ज्यादा ऑप्शन बचा नहीं। Meghalaya की सरकार एक लिमिट से ज्यादा लोगों के दिमाग से पंगा नहीं ले सकती, अगली बार लोग वोट ही नहीं देंगे। तो कुल मिला के बात यह है कि वैक्सीनेशन दिलवाना है लोगों को, तो वैक्सीनेशन दिलवाने में कुछ स्टेट्स में प्रॉब्लम आ रही है। जैसे आप कह सकते हो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में प्रॉब्लम आएगी डेफिनेटली, ट्राइबल सोसाइटी है, अल्ट्रा कंजर्वेटिव सोसाइटी है। हमारे देश के जो बिल्कुल बीहड़ रूरल इलाके हैं वहां पे भी लोग उतने अवेयर नहीं है, वैक्सीनेशन से वो थोड़ा डर रहे हैं। उनका ये बोलना है कि भाई हम तो बहुत स्ट्रांग है, हमें वैक्सीनेशन की जरूरत नहीं है। अब खास बात यहाँ पे ये कि जब Meghalaya हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया, Meghalaya हाई कोर्ट ने ये बोला कि भाई देखिए अगर सरकारें जबरदस्ती करनी पड़ेंगी लोगों के ऊपर वैक्सीनेट कराने के लिए, तो इससे तो very fundamental purpose of welfare violate हो जाएगा। कहने का मतलब क्या है कि अगर आप एक पर्टिकुलर पर्सन के ऊपर जबरदस्ती कर रहे हो और उसके ऊपर शर्त लगा रहे हो कि तुम काम तब कर पाओगे जब तुमने वैक्सीन लगवाई हो, तो ये राइट टू प्राइवेसी का वायलेशन है, पर्सनल लिबर्टी का वायलेशन है। एक इंडिविजुअल के पास अपनी बॉडली ऑटोनॉमी है, उसके पास अपनी बॉडली इंटीग्रिटी है और उसकी बॉडली ऑटोनॉमी और इंटीग्रिटी को वायलेट नहीं किया जा सकता। तो ये यहाँ पे Meghalaya की हाई कोर्ट का स्टैंड है। अब खास बात यहाँ पे ये है, यहाँ पे Meghalaya की हाई कोर्ट ने क्या सही डिसीजन दिया है? क्या Meghalaya की हाई कोर्ट ने यहाँ पे जब ऑलरेडी वैक्सीन हेजिटेंसी है, ज्यादा लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे हैं कुछ जगहों पे, कुछ पॉकेट्स में, ऐसी जगहों पे Meghalaya के हाई कोर्ट का इंटरवीन करना और ये बोलना कि जबरदस्ती वैक्सीनेशन आप नहीं कर सकते, ये किस हद तक सही है और किस हद तक गलत है, अब यहाँ पे इस बात पे बहस हो रही है। खास बात यहाँ पे ये है कि Meghalaya की हाईकोर्ट ने यह भी बोला है कि भाई केंद्र सरकार की जो डायरेक्शंस हैं वो साफ-साफ बोलती हैं कि कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन वॉलेंट्री है, दिस इज नॉट कोअर्सिव। आप किसी पे जबरदस्ती नहीं कर सकते, आप किसी को कोअर्स नहीं कर सकते, वो वॉलेंट्री वैक्सीन लगवा रहा हो तो बात अलग है। तो यहाँ पे Meghalaya हाईकोर्ट ने साफ-साफ बोला है राज्य की सरकार को, Meghalaya की सरकार को, कि अगर आप चाहते हो कि लोग वैक्सीन लें तो आप उनको परसुएड करो, उनके साथ जबरदस्ती मत करो। आप कितना परसुएड हो पाएगा, कितना परसुएड नहीं हो पाएगा, वो तो एक अलग बात है।
हम Compulsory Vaccination के लीगल नॉर्म्स को समझने की कोशिश करते हैं। ऐसा नहीं है कि इंडिया में कभी पहले Compulsory Vaccination अडॉप्ट नहीं किया गया, इंडिया में भी अडॉप्ट किया गया, अब्रॉड में भी अडॉप्ट किया गया। Vaccination एक्ट 1880 की बात कर लेते हैं, डेफिनेटली ये आजादी से पहले का ही है, बट कंटेक्स्ट समझिए। उस समय पे स्मॉल पॉक्स बहुत फैलता था, आज की डेट में स्मॉल पॉक्स बीमारी ज्यादा दिखती नहीं है, हमारी बॉडी उससे इम्यूनिटी पा चुकी है, हम लोग इतनी सैनिटेशन के साथ रहते हैं कि चलो स्मॉल पॉक्स ज्यादा नहीं फैलता। लेकिन Vaccination एक्ट 1880 ने सरकार को ताकत दी उस समय की ब्रिटिश सरकार को कि भैया स्मॉल पॉक्स Vaccination कुछ बच्चों को ये दे पाएंगे जहां पे स्मॉल पॉक्स ज्यादा फैल रहा था। तो यहाँ पे ब्रिटिश सरकार का एक नोबल रीजन था कि भैया वो बीमारी को फैलने से रोकना चाहते थे, हालांकि वो नोबल थे नहीं, बट चलो कुछ जगहों पे है। खास बात यह है कि बहुत सारे स्टेट के लॉज जिन्होंने अब म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन काउंसिल बना रखी हैं, वो लोकल अथॉरिटीज को ताकत देती हैं कि वो Compulsory Vaccination स्कीम चला सकते हैं। मतलब किसी लोकल लेवल पे अगर बहुत ज्यादा बीमारी फैल रही है तो वहां पे लोगों को वैक्सीनेट करना पड़ेगा, नहीं तो और फैल जाएगी। अब यहां पे Meghalaya हाई कोर्ट ने ये व्यू पॉइंट दिया है कि भाई आप लोगों के ऊपर Vaccination इन्फोर्स नहीं कर सकते। अब ऑथर ये बोल रहा है कि अगर यही पॉइंट किसी इंटरनेशनल कोर्ट में पहुंचा या फिर इंडिया की किसी दूसरी नेशनल कोर्ट में पहुंचता तो शायद जुडिशरी की तरफ से दूसरा डिसीजन आता। तो यहां पे Meghalaya के हाई कोर्ट जो बोल रही कि आप जबरदस्ती Vaccination नहीं कर सकते, हो सकता है कि कोई और व्यू पॉइंट यहां पे ये बोलता कि नहीं भाई आप Vaccination कर सकते हो लोगों की भलाई के लिए। और इसके लिए एक एग्जाम्पल दिया जा रहा है Vavrika and others versus Czech Republic का। इसमें European Court of Human Rights ने क्या बोला कि जो compulsory COVID 19 Vaccination scheme है it is consistent with right to privacy and religion. मतलब कि अगर कोविड 19 का Vaccination लेना आपके लिए कंपलसरी है तो ना ही आपकी राइट टू प्राइवेसी को वायलेट कर रहा है, ना ही आपके रिलीजन को वायलेट कर रहा है। चूंकि समझिए Vaccination का एंगल आपको इस प्रकार से समझना है कि वैक्सीनेट आपको सिर्फ अपने लिए नहीं होना है, आपको दूसरों के लिए भी होना है। आप वैक्सीन नहीं लगवा रहे तो आप सिर्फ अपने आप को नुकसान नहीं पहुंचा रहे हो, आप दूसरों को भी नुकसान पहुंचा रहे हो। आपके अंदर इम्यूनिटी नहीं आई, कल की डेट में आपको कोरोना हुआ तो आप तो परेशान हो गई होगे, जिसको दूसरे को इन्फेक्ट करोगे वो भी परेशान होगा। तो ये इन्फेक्शन की चेन को तोड़ने के लिए यहाँ पे Vaccination इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर इस European Court of Human Rights ने यह भी बोला कि भाई बहुत से केस लॉज हैं फ्रांस में, हंगरी में, इटली में, यूके में, जहां पे बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स ने Compulsory Vaccination को वैलिडेटेड बोला है, मतलब Compulsory Vaccination को जरूरी बोला है और यह बोला है कि इसमें एक ओवरराइडिंग पब्लिक इंटरेस्ट इन्वॉल्व है। मतलब कि आपका वैक्सीनेट होना सिर्फ आपके लिए जरूरी नहीं है, आपके साथ सोसाइटी में जो दूसरे लोग रह रहे हैं उनके लिए जरूरी है। तो अब यहां पे मेन बोन ऑफ कंटेंशन क्या है, मेन इशू क्या है? इशू भाई यहां पे यह है कि अगर आपको वैक्सीन लगवाई जा रही है और जबरदस्ती लगवाई जा रही है तो ये शायद आपकी बॉडीली इंटीग्रिटी को वायलेट कर रहा है, क्योंकि हो सकता है कि आपके शरीर में, आपके खून में अगर कोई दवाई इंजेक्ट की जा रही है तो आपका शरीर तो आपका है ना, आपके शरीर से रिस्पेक्टिव डिसीजंस तो आप डेफिनेटली ले सकते हो, बिल्कुल है। तो अगर आपके ऊपर जबरदस्ती वैक्सीनेशन को इंपोज किया जाएगा तो आपकी डिसीजनल ऑटोनॉमी को वायलेट किया जाएगा। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या आपका फंडामेंटल राइट ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ओवर, या फिर आपका पब्लिक इंटरेस्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कुल मिला के अगर राइट टू प्राइवेसी वायलेट होती है तो जब इंडिया में राइट टू पॉलिसी वायलेट होगी तो एक केस हमारे सामने आएगा और वो केस है justice Puttaswamy versus Union of India. Justice Puttaswamy versus Union of India में वो पैरामीटर्स दिए गए हैं जिन पैरामीटर्स में प्राइवेसी के अगर ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन लगाया गया तो वो रिस्ट्रिक्शन सही है या गलत है, इस बात को टेस्ट किया जा सकता है। अगर मान लीजिए किसी भी पर्टिकुलर इंडिविजुअल की प्राइवेसी के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन लगा है, वो रिस्ट्रिक्शन सही है या नहीं सही है, इसको आप तीन पैमानों पे मेजर कर सकते हो। ये बताया गया justice Puttaswamy versus Union of India में। कौन से तीन पैमाने हैं? पहला तीन पैमाना तो यह है कि जब प्राइवेसी के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाया जा रहा है तो ये रिस्ट्रिक्शन किसी लॉ के हिसाब से लगाया जाना चाहिए। तो अगर रिस्ट्रिक्शन लग रहा है तो restriction should have the legal backing of a law. तो क्या यहाँ पे वैक्सीन लगाने की लीगल बैकिंग है हमारे लॉ में? तो जी हाँ, बिल्कुल है। एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट 1897, इस एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट 1897 के अंदर राज्य की सरकारों के पास ये ताकत है कि वो वैक्सीन लगवाने को मैंडेटरी कर सकते हैं और ओवरऑल एपिडेमिक डिजीज को रोकने से रोक मतलब रोकने के लिए, उसको फैलने से रोकने के लिए रेगुलेशंस को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो पहला मैंडेट तो यहां पूरा हो रहा है। दूसरा, अगर प्राइवेसी के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है तो उसका एम लेजिटिमेट होना चाहिए। तो क्या यहाँ पे Compulsory Vaccination कर रहे हैं तो एम लेजिटिमेट है? भाई बिल्कुल लेजिटिमेट है भैया, पब्लिक को कोविड नाइनटीन से बचाना है। सेकेंड वेव तो हमारे दिमाग में ऐसे घर करके बैठ गई है कि निकल ही नहीं रही है। कितने लोग, मतलब कि मुझे नहीं लगता कि मेरे जितने भी व्यूअर्स यहाँ पे सुन रहे हैं, कोई भी सोसाइटी में आपको इंडिविजुअल ऐसा मिलेगा जिसके घर में, रिश्तेदारों में किसी ना किसी की मौत ना हुई हो कोविड नाइनटीन की वजह से सेकेंड वेव में। सेकेंड वेव इतनी फिरोशियस थी, इतनी डेडली थी। तो भाई इतना ज्यादा प्रॉब्लम है तो अब भाई इतनी प्रॉब्लम के बीच में कोविड नाइनटीन का टीका लगवाना तो भाई बिल्कुल जस्टिफाइड है। उस समय पे आप ये बोलो कि हम नहीं लगवाएंगे और कल की डेट में आप खुद इन्फेक्ट होके मरो तो चलो आपकी मर्जी है, लेकिन आप दूसरे को भी इन्फेक्ट कर रहे हो तो वो काम गड़बड़ है। और तीसरी चीज, the restriction must be proportional to the death object pursued. With more than 4 lakh reported deaths and looming third wave, the current scenario counts as a pressing social need. तो भैया proportional to the object pursued मतलब यहाँ पे क्या ऑब्जेक्टिव है इस पर्टिकुलर वैक्सीनेशन का? ऑब्जेक्टिव ये है कि भैया नंबर ऑफ डेथ काउंट को कम करो, थर्ड वेव के इंपैक्ट को कम करो। नंबर ऑफ डेथ काउंट 4 लाख पहुंच चुका है, थर्ड वेव के चलते ज्यादा ना बढ़ जाए, इसलिए यहाँ पे चीजों को समय पे रोकना जरूरी है। तो डेफिनेटली यहाँ पे पुट्टुस्वामी जजमेंट के जो तीनों बेसिस हैं, इन तीनों बेसिस को जस्टिफाई कर रहा है ये रिस्ट्रिक्शन जो कि हमारी प्राइवेसी के ऊपर लगाया जा रहा है कि हाँ भाई आपको Vaccination compulsory लगवानी ही है, ठीक है। हाँ, अब आप, आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि भाई कुछ जेन्युइन रीजंस को आपको आ, कह सकते हैं एक्सेप्शन देना पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई जेन्युइन मेडिकल रीजन है, अगर सच में किसी इंसान को हार्ट की प्रॉब्लम है, अब जैसे सुनने में आया था बीच में कि किसी इंसान को हार्ट की प्रॉब्लम है तो उसको कोविशील्ड नहीं लगवानी चाहिए, तो इस प्रकार के कुछ एग्जेम्पशंस यहाँ पे दिए जा सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर कोई पर्टिकुलर पूरी तरीके से हेल्दी पर्सन है, वो बोले यार मैं नहीं लगवाऊंगा, तो वो ठीक नहीं है, समझ गए। और सबसे खास बात ये कि भैया आगे आने वाले समय में इकोनॉमी को फिर से रिवाइव करना है, अपनी नौकरी वगैरह को फिर से रिवाइव करना है, पुरानी जिंदगी में फिर से जाना है, तो उसके लिए भी आपकी Vaccination जरूरी हो जाता है। हाँ, ये जो Meghalaya की सरकार ने किया कि भाई तुम अपना काम ही नहीं कर सकते अगर वैक्सीन नहीं लगवाओगे, ये थोड़ा एक्सट्रीम हो गया था। छोटा मोटा फाइन मारा जा सकता है, तो जो वैक्सीन नहीं लगवा रहा उसके ऊपर एक मॉडरेट फाइन तो डेफिनेटली यहाँ पे लगाया जा सकता है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल किससे रिलेटेड है? तो long battle to winning the the long road to winning the battle against trafficking. Anti trafficking policy exists in India, but where the system is found lacking is the implementation of the laws. देखिए रिसेंटली 30 जुलाई को यूनाइटेड नेशंस वर्ल्ड डे था against trafficking in persons. Trafficking in persons बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप बात समझ जाओ। रीजन बीइंग ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यूपीएससी में इसके आने के चांसेस ज्यादा हैं। आप, आपको मेंस में, एसए के पेपर में और UPSC GS paper two, GS paper three में काफी समझ लीजिए मैटर मिल जाएगा यहां से लिखने को। तो रिसेंटली आप कैलाश सत्यार्थी जी का एक आर्टिकल छपा था बचपन बचाओ आंदोलन के स्टैटिस्टिक्स से, उसमें बताया गया था कि अप्रैल 2020 से लेकर जून 2021 के बीच में 9000 बच्चों को रेस्क्यू किया गया है from being trafficked for labour. अब ट्रैफिकिंग अलग अलग तरीके की चीजों के लिए होती है, लेबर के लिए भी होती है, सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के लिए भी होती है, ऑर्गन क्या नाम से हार्वेस्टिंग के लिए भी होती है, बहुत सारे अलग अलग प्रकार की चीजों के लिए यहाँ पे आपकी ट्रैफिकिंग होती है। तो इस डाटा के हिसाब से तो ऑथर यहाँ पे बोल रही हैं कि भैया लगभग पिछले 15 महीनों में हर दिन 21 बच्चों को ट्रैफिक किया गया है। चाइल्ड इंडिया जो हेल्पलाइन है उसमें पिछले 10 महीनों में 44 लाख डिस्ट्रेस्ड कॉल्स आई हैं। हर साल लगभग 2000 बच्चे शेल्टर होम से पहुंचते हैं, 800 बच्चों को हैजार्डस वर्क कंडीशन से बचाया जाता है, ठीक है। फिर ये जो मीडिया है वो फ्रीक्वेंटली पब्लिश करता है इंडिविजुअल स्टोरीज ऑफ ट्रैफिकिंग, जरूरी भी है क्योंकि जब मीडिया पब्लिश करता है कम से कम देश के इन्फॉर्म नागरिक की तरह हमको पता तो चलता है कि ट्रैफिकिंग की प्रॉब्लम है, और अगर हम अवेयर हैं तो हमारे आसपास अगर कोई ट्रैफिकिंग का केस हमको नजर आएगा तो कम से कम हम उसको रिपोर्ट कर सकते हैं। डेफिनेटली रिपोर्ट करना चाहिए। एक सुप्रीम कोर्ट को तो एनोनिमस चिट्ठी लिख ही सकते हो, ठीक है ना, उसी को पीआईएल आपका एज्यूम करके सुप्रीम कोर्ट एंटरटेन कर देगा, आपको कोई ट्रैक भी करने की कोशिश नहीं करेगा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ।
समझिए। फिर क्या बोला जा रहा है, बच्चे जो कि 12 साल की उम्र जितने छोटे हैं, ठीक है, इनको फैक्ट्रीज में काम कराया जाता है बहुत गंदे तरीके से। आज की डेट में जो फैक्ट्रीज हैं वो भी बहुत अनऑर्गेनाइज तरीके से लोगों को एम्प्लॉय कर रही है। रीजन बीइंग कि भाई कोरोना के पैंडेमिक के चलते उनको नुकसान ज्यादा हो गया है, तो वो चीप लेबर ढूंढ रही हैं। तो कोरोना के समय पे उनको चीप लेबर चाहिए तो बच्चों को भी हायर कर लेंगे, ठीक है ना। और बच्चों को हायर करने के बाद इवेंट्स कैसे होते हैं, तो नवंबर 2020 में आपको बता दूं 12 से 16 साल के चार बच्चों के बीच की मौत हो गई थी। क्यों? क्योंकि भाई इनको बिहार से राजस्थान लेके गया गया था लेबर के लिए, ट्रैफिक करने के लिए, डेंजरस कंडीशंस में काम कर रहे थे, और जब मरने के बाद इनकी लाश मिली तो पता चला इनको बहुत मारा गया है। तो आप समझ सकते हैं कि जो चाइल्ड लेबर की परेशानी है, जो ट्रैफिकिंग की परेशानी है हमारे देश में, वो कोई छोटी मोटी परेशानी नहीं है। It has a big manifestation. और प्लस कोरोना के पैंडेमिक में सिर्फ चाइल्ड ट्रैफिकिंग ही हमारे सामने एक प्रॉब्लम बन के नहीं आ रही है, चाइल्ड मैरिजेस भी हमारे सामने एक प्रॉब्लम बन के आ रही है। क्योंकि स्कूल वगैरह बंद हो गए, ना ही mid day meal scheme programme चल रहा है, तो ना बच्चे लड़की लड़कियाँ न जाके स्कूल में खाना खा पा रहे हैं और ना ही वो पढ़ाई लिखाई कर पा रहे हैं, स्कूल बंद पड़े हैं। तो अप्रैल 2020 से अगस्त 2020 में पता यह चला है कि 10,000 लोगों को शादी हो गई, 10,000 बच्चों की शादी हो गई। 391 चाइल्ड मैरिजेस को तो अप्रैल मई 2021 में रोका गया है, ठीक है ना। जनवरी से मई 2021 में उड़ीसा में 726 चाइल्ड मैरिजेस को बेचा गया। तो मतलब माँ बाप को भी लगा कि भाई चलो अब पढ़ लिख नहीं रहा है तो शादी कर देते हैं, ठीक है, सही समय पे शादी हो जाएगी। अभी इनका जो सही समय होता है वो 14 साल, 13 साल, 12 साल होता है, ठीक है ना। तो सही समय की भी अपनी अलग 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 लोगों की मान्यताएं हैं। तो ओवरऑल ये कोरोना के पैंडेमिक ने चीजों को किस प्रकार से इफेक्ट किया है आप देख सकते हैं, बहुत वेराइड यहाँ पे इफेक्ट्स हैं। फिर आप देखोगे कि एक चाइल्ड राइट्स एनजीओ है, Delhi commission for the protection of child rights, ये भी रैम्पेंट चाइल्ड लेबर की प्रॉब्लम बताता रहता है। वो बताता रहता है कि नेशनल कैपिटल में कुछ स्पेसिफिक स्ट्रेच हैं जहां पे आप बस चल भर लो, आपको 120 बच्चे, 150 बच्चे काम करते हुए नजर आ जाएंगे। इस प्रकार के जो लोग हैं इन, इनका बचपन तो देखिए बर्बाद हो ही जाता है। इनके घर वालों को कोरोना के चलते बहुत ज्यादा इनकम और इकोनॉमिक क्राइसिस आई है, तो इन्होंने अपने बच्चे को यहाँ पे घुसेड़ दिया है। कभी-कभी क्या है कि किसी के पेरेंट्स की मृत्यु हो गई, डेथ हो गई, या फिर वो उनके बीमार हैं, तो इस बीमारी के चलते ये बच्चे बिल्कुल ही ऑर्फन से हो गए, ठीक है, इनके ऊपर एकदम से प्रेशर आ गया, जो थोड़ी बहुत पढ़ाई कर रहे थे वो सब बंद हो गया, चाइल्ड लेबर में इनको ढकेल दिया गया। तो इस प्रकार की चीजें आज की डेट में बहुत कॉमन हो गई हैं। और प्लस एक और बड़ा मेजर इशू है यहाँ पे, वो इशू है आपका इंटरनेट एक्सेस का। आज की डेट में इंटरनेट एक्सेस बहुत ज्यादा है, लोगों के पास नॉर्मली मोबाइल फोन्स आ गए हैं। अब इस इंटरनेट के माध्यम का फायदा उठा के ये जो ड्रग ट्रैफिकर्स हैं काम करते हैं। इंटरनेट के माध्यम से केवल टेररिस्ट का रिक्रूटमेंट नहीं होता है, ड्रग ट्रैफिकर्स भी यही करते हैं। वो क्या करेंगे, किसी लड़के या लड़की को झांसा देंगे कि तुम यहाँ चलो, तुमको मैं यहाँ पे नौकरी दिलवाऊंगा। तो वो लड़का लड़की, ज्यादातर इसमें लड़कियां होती हैं, वो क्या होता है कि चलो भाई अब कोरोना में नौकरी तो है नहीं भाई किसी के पास, सबको नौकरी चाहिए, पैसा कमाना है, अपने घर वालों के ऊपर कोई डिपेंडेंट नहीं होना चाहता कि भाई कॉलेज की फीस भरनी है या घर वालों का खर्चा चलाना है, बहन की शादी करनी है, बहुत तरीके के यहाँ पे रीजन आ जाते हैं।
तो भाई लोग नौकरी की चाह में निकल जाते हैं, बट उनको ये पता नहीं होता है कि सामने वाला जो मिडिल मैन है वो एक ट्रैफिकर है, वो उनको आगे जाके फंसा देगा। जिस जगह पे तुम नौकरी करने जा रहे हो वहाँ पे तुमको कुछ भी मदद नहीं मिलेगी, लोकल पुलिस वाले भी इन ट्रैफिकर्स के साथ मिले हुए होते हैं, तो ओवरऑल इंसान फंसता जाता है यहाँ पे। तो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे एक रिपोर्ट भी है United Nations Office on Drugs and Crime की। इस रिपोर्ट का ये बोलना है कि पैंडेमिक के चलते इन ड्रग ट्रैफिकर्स का काम बहुत आसान हो गया है। इन ड्रग ट्रैफिकर्स का लोगों को बेवकूफ बना के उनको ट्रैप कर लेना बहुत आसान हो गया है, क्योंकि लोग यहाँ बहुत ज्यादा वल्नरेबल हो गए। Got it? फिर आगे देखते हैं क्या बताया जा रहा है। अभी रिसेंटली सरकार ने भी पार्लियामेंट में मार्च 2021 में इस बात को एडमिट किया कि भाई साइबर ट्रैफिकिंग केसेस से रिलेटेड हमारे पास कोई नेशनल लेवल डाटा है नहीं, तो इस नेशनल लेवल डाटा को भी बनाने की अब सरकार कोशिश कर रही है। साथ साथ आप देखोगे कि कुछ मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने स्कीम लॉन्च की जिसमें एक एंटी ड्राफ्ट ट्रैफिकिंग बिल है जो कि अभी पास होगा। उससे पहले भी बहुत सी स्कीमें लॉन्च हो रखी, लेकिन स्कीमें ऐसा बोला जा रहा है सही तरीके से काम नहीं कर रही हैं। अगर हम ये देखें कि बाहर की इंटरनेशनल कम्युनिटी इंडिया को कैसे देखती है, तो यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट के हिसाब से इंडिया एक टीयर टू कंट्री है, tier two country on global human trafficking. अभी भी मतलब यूएस के हिसाब से ड्रग ट्रैफिकिंग से रिलेटेड इंडिया ने अप्रोप्रिएट नॉर्म्स और नियम कानून नहीं बनाए हैं ट्रैफिकिंग को एलिमिनेट करने के लिए। और हमारे सामने तो ट्रैफिकिंग का ओपन सीन नजर आता है। आप किसी भी सिग्नल से निकलो, आज भी वहाँ पे भिखारी आपको नजर आते हैं, बच्चे भीख मांग रहे हैं, तो वो बच्चे तो ट्रैफिकिंग के शिकार है, ये हम भी जानते हैं, ये आप भी जानते हो, पुलिस वाले भी जानते हैं, तो उनको बचाया क्यों नहीं जा रहा, इसका किसी के पास भी जवाब नहीं है। तो यूएस ने अगर हमको टायर टू कंट्री डेजिग्नेट कर रखा है ग्लोबल ह्यूमन ट्रैफिकिंग में, तो बिल्कुल कर रखा, बिल्कुल सही कर रखा है, कुछ गलत नहीं कर रखा है, क्योंकि अभी भी हमने ट्रैफिकिंग को लेके प्रॉपर नियम कानून नहीं बनाए हैं। ठीक है, एक तो ये बात यहाँ पे बताई गई। फिर भाई स्टेट वगैरह में जो एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट्स बनाई गई हैं, कुछ जगहों पे तो ये बड़े एफिशिएंट तरीके से काम कर रही हैं, कुछ जगहों पे ये बिल्कुल ढीले तरीके से काम कर रही हैं, कुछ जगहों पे बनाई गई हैं बट पेपर पे बनाई गई, ग्राउंड लेवल पे किसी भी ऑफिसर का यहाँ पे डेप्यूटेशन नहीं हुआ है। तो आप देखोगे 2010 में ये प्लान किया गया था कि 330 एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट्स बनाई गई, बनाई जाएँगी, लेकिन जब अगस्त 2020 में आरटीआई फाइल की गई तब पता चला कि 225 एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट्स बनाई गई और वो भी केवल पेपर पे काम कर रही है, रियल पे ग्राउंड लेवल पे काम नहीं कर रही है वो। और अगर आप इन एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट्स की परफॉर्मेंस की बात करो तो देखिए डेफिनेटली कुछ जगहों पे इन एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट्स ने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। ओके, अगर हम एएचटीओ को प्रॉपर तरीके से स्टाफ कर सके, मतलब उसमें प्रॉपर स्टाफ को रिक्रूटमेंट हो, उसको प्रॉपर तरीके से पैसा वगैरह दिया जाए, तो हम लोग ट्रैफिकर्स के काम करने के पैटर्न को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उनके मेथड्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, विजिलेंस एक्टिविटीज चला सकते हैं, कम्युनिटी बेस्ड अवेयरनेस कर सकते हैं। अगर आप देखो तो नाइजीरिया में, अफ्रीका में, इंडिया में ओवरऑल ट्रैफिकिंग से रिलेटेड जो अवेयरनेस, देखिए नाइजीरिया, अफ्रीका अभी भी ट्रैफिकिंग से बहुत अफेक्टेड है, वहां पे जो ग्लोबल प्रैक्टिसेस अडॉप्ट की जा रही हैं ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए, इंडिया में भी उन्हें अडॉप्ट करने की जरूरत है। और सबसे जरूरी यह है कि वो जो बच्चे या फिर वुमेन जिनको ट्रैफिकिंग से बचाया जाता है, कभी-कभी क्या है कि उनके माँ-बाप ने उसको इस चीज में ढकेल दिया होता है, तो उन बच्चों और वुमेन को उनको माँ-बाप को वापस करने की बजाय उनको सेफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज देना और सेफ जगह पे उनको रीसेटल करना, ये सरकार का टारगेट होना चाहिए। अक्सर कर क्या होता है कि जो पुलिस अथॉरिटीज होती हैं वो बच्चों को, वुमेन को बचा तो लेती हैं, लेकिन बचाने के बाद उनको वापस अपने माँ-बाप के पास भेज देती हैं, मतलब वो स्क्वायर वन पे पहुंच जाते हैं, जहां से उनको बचाना है अल्टीमेटली वो वहीं पहुंच जाती हैं और फिर फंस जाती हैं। फिर अभी इसके लिए नया ड्राफ्ट एंटी ट्रैफिकिंग बिल आया है। अब इस नए ड्राफ्ट एंटी ट्रैफिकिंग बिल में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को ज्यादा ताकत दी गई है। अभी कुछ दिन पहले मैंने इसके रिस्पेक्ट में एडिटोरियल में और करंट अफेयर्स में आपसे डिस्कस भी किया था कि जो ड्राफ्ट एंटी ट्रैफिकिंग बिल आया है जिसके ऊपर इनपुट्स मांगे गए हैं, उसमें नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को इंपॉर्टेंस दी जा रही है। अब किस हद तक ये नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी अपने टेररिज्म रिलेटेड केसेस को छोड़ के यहाँ पे चीजें देख पाएगी, किस हद तक वो लोकल ऑफिशियल्स में इंटरफेयर नहीं करेगी, एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट्स की इंपॉर्टेंस यहाँ पे कितनी बचेगी, ये सब चीजें अभी देखनी बाकी हैं। अगर ये इसी फॉर्म में new draft anti trafficking bill implement होता है तो। खास बात यहाँ पे ये है कि हमारे पास लॉज बहुत हैं ट्रैफिकिंग से रिलेटेड, उन लॉज को इंप्लीमेंट करने की जरूरत है। इनफैक्ट आईपीसी सीआरपीसी को ही देख लोगे ना तो बहुत हद तक ट्रैफिकिंग उसी से कंट्रोल की जा सकती है अगर लोग सही तरीके से इन लॉज को इंप्लीमेंट करें, बट लॉज का इंप्लीमेंटेशन सही तरीके से होता नहीं है। फिर कुछ अच्छी बातें भी हैं इस ड्राफ्ट एंटी ट्रैफिकिंग बिल में, जैसे कि इसमें anti human trafficking units committees बनाई जाएंगी नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। प्रॉब्लम यह है कि क्या उनको प्रॉपर ऑटोनॉमी दी जाएगी काम करने के तरीके में, क्या पॉलिटिशियंस का इन्वॉल्वमेंट तो नहीं होगा? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो ट्रैफिकिंग के गैंग्स और रैकेट्स काम करते हैं इनके लोकल पॉलिटिशियंस के साथ कनेक्शन होते हैं, लोकल पॉलिटिशियंस को समय समय पे ये पैसा भेजते हैं। तो अगर politicians in anti human trafficking units के काम करने के तरीके में इंटरफेयर करेंगे तो ओवरऑल कोई मतलब नहीं है फिर इस ड्राफ्ट एंटी ट्रैफिकिंग बिल का। तो यहाँ पे जो भी आईपीएस ऑफिसर्स या जो भी ऑफिसर्स डिप्यूट किए जाएं, जरूरी यह है कि इन ऑफिसर्स को पूरी ऑटोनॉमी दी जाए, किसी भी प्रकार का कोई भी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस इनके काम करने के तरीके में नहीं आना चाहिए। तो ये देखिए कुछ व्यू पॉइंट्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए, वैलिड व्यू पॉइंट्स है, आई होप आपको पसंद आए। नेक्स्ट चलते हैं, vaccinating the young. India must continue to prioritise vaccination of the adult population. मतलब यहां पे आपको इस सब हेडिंग से ये पता चल गया होगा कि एडल्ट पॉपुलेशन के वैक्सीनेशन पे ज्यादा फोकस करने की बात कर रहा है ऑथर, और चाइल्ड के वैक्सीनेशन को अभी के लिए थोड़ा ठंडे बस्ते में डालने की बात कर रहा है ऑथर। यहां पे बात क्या हो रही है, देखिए बात यह है कि वैक्सीनेशन ड्राइव तेजी से चलाने की बातचीत हो रही है, और अब इस बात पे बातचीत हो रही है कि भाई 18 साल से कम के जो बच्चे हैं उनको भी आप वैक्सीनेशन ड्राइव दो। तो पहले तो हम ये समझते हैं कि 18 साल से कम के बच्चों को वैक्सीन देने के लिए क्या इंडिया में भी कोई वैक्सीन है? तो जी हाँ, दो इंडियन वैक्सीन पे बहुत तेजी से रिसर्च हो रही है कि क्या ये बच्चों को दी जा सकती है। एक तो है जाइडस कैडिला की जाइकोव डी, ये एक three dose plasmid DNA vaccine है जिसकी फेज थ्री ट्रायल्स में 66.6 परसेंट एफिशिएंसी आई है, हालांकि ये अभी भी ट्रायल फेज में है, ठीक है। इसको 12 से 18 साल के एडोलेसेंट्स में इस्तेमाल किया गया, ओके। फिर कोवैक्सीन भारत बायोटेक की वैक्सीन भी अभी इस्तेमाल की जा रही है, ठीक है ना, और कुछ 12 साल से कम के बच्चों में भी इस्तेमाल की जा रही है कोवैक्सीन भारत बायोटेक। और जाइडस कैडिला की जो जाइकोव डी है ना, इसने परमिशन मांगी है हमारे ड्रग रेगुलेटर से कि भाई हमें इस बात की भी परमिशन दीजिए कि 12 साल से कम के बच्चों में भी हम अपनी वैक्सीन टेस्ट कर सकें। तो कुल मिला के दो वैक्सीन तो अभी ऐसी हमें नजर आ रही हैं जो कि आगे आने वाले समय में बच्चों के लिए अप्रूवल दिया जा सकता है कि हाँ भाई बच्चों को आप ये वैक्सीन दो, ठीक है भाई। ऐसा कहा जा रहा है कि जो जाइकोव डी है और कोवैक्सीन है फॉर बॉयज, फॉर मतलब बच्चों, फॉर चिल्ड्रन, ये सितंबर तक तैयार हो जाएगी। फिर अगर आप बात करो तो फाइजर की जो एमआरएनए वैक्सीन है जो 12 साल के लिए अप्रूव्ड है, 12 साल से ज्यादा के लिए अप्रूव्ड है। एक्चुअली फाइजर की एमआरएनए वैक्सीन को 12 साल से ज्यादा के बच्चों के लिए ऑलरेडी अप्रूव कर दिया गया है और मॉडर्ना को भी अप्रूव कर दिया गया है यूएस में। तो देश में, दुनिया में ऐसी बहुत सी कंट्रीज हैं जहां पे बच्चों के लिए भी वैक्सीन का अप्रूवल मिल गया जो 12 साल से ज्यादा के। तो अगर हम 18 साल से ज्यादा को अप्रूवल दे रहे हैं वैक्सीनेशन का, तो वो 12 साल से ज्यादा को अप्रूवल दे रहे हैं वैक्सीनेशन का। अब ये फाइजर की एमआरएनए वैक्सीन जो कि बच्चों को वैक्सीनेशन दे रही है यूएस में, मॉडर्ना की भी, ये भी इंडियन गवर्नमेंट के साथ बातचीत करें कि भाई हम यहाँ आपको दवाई बेचेंगे। अब पता नहीं कब से ये फाइजर और मॉडर्ना बातचीत कर रहे हैं कि हाँ भाई इंडिया में इनकी दवाइयां लाई जाएंगी, तब तक दवाई आई नहीं थी। मैंने भी सोचा था चलो फाइजर लगवाऊंगा, लेकिन फाइजर आई नहीं इंडिया में, ठीक है। बहुत सारे लोग इंडिया में ऐसे हैं जो सोच रहे हैं कि नहीं भाई कोविशील्ड नहीं लगवाएंगे, कोविशील्ड थोड़ी ज्यादा हार्ड है, फाइजर लगवाएंगे, बट पता ही नहीं फाइजर कब आएगी। फाइजर का तो क्या है कि इंडेमनिटी क्लॉज उनको चाहिए नहीं, मतलब कि कुछ भी साइड इफेक्ट हो गया तो अपना निपटो, हम पैसा देंगे नहीं। तो इसके चलते काफी प्रॉब्लम हो रही है। बस बात ही चल रही भारत सरकार की फाइजर मॉडर्ना से ही आएगी। अगर फाइजर मॉडर्ना आ जाती है इंडिया के अंदर तो डेफिनेटली इस साल के एंड तक ऐसा लगता है कि हम अपनी पूरी आबादी को वैक्सीनेट कर सकते हैं, क्योंकि जो थोड़े बहुत पैसों में ठीक लोग हैं वो पैसा देके अपना वैक्सीनेशन लगवा लेंगे, तो कम से कम ये रहेगा कि जो गरीब लोग हैं उनको फ्री में वैक्सीनेशन लग जाएगी। फिर देखिए क्या बताया जा रहा है, यंग चिल्ड्रन की अगर आप बात करो तो हॉस्पिटलाइजेशन का लीस्ट रिस्क होता है यंग चिल्ड्रन में। इन यंग चिल्ड्रन में 12 साल के जो ऊपर हो चुके हैं इनके अंदर ठीक ठाक इम्यूनिटी आ चुकी होती है, तो कोविड नाइनटीन उनको इन्फेक्ट तो करता है पर बहुत सारे केसेस में वो एसिम्टोमेटिक रहते हैं, लेकिन ये बच्चे दूसरों को इन्फेक्ट कर सकते हैं, इसीलिए इन बच्चों को वैक्सीन देने की बात की जा रही है। क्योंकि अभी के लिए क्या है कि ये बच्चे दूसरे घर के बड़े बूढ़ों को इन्फेक्ट ना कर दें, इसलिए इनको घर में बंद करके रखा गया। इसके चलते इनके स्कूल का नुकसान हो रहा है। कल की डेट में मान लीजिए स्कूल खोल दिए जाते हैं, ये बच्चे स्कूल जाने लगते हैं, तो स्कूल जाएंगे, वहां से इन्फेक्शन लेके आएंगे तो हो सकता है घर में किसी को इन्फेक्ट कर दें। तो क्वालिटी एजुकेशन यहाँ पे डिनाई हो रही है, इसलिए बच्चों के वैक्सीनेशन के ऊपर यहाँ पे बातचीत चल रही है। लेकिन बात देखिए यहाँ पे ये है कि ब्रॉड प्रिंसिपल ये है कि मान लो बच्चों को आप वैक्सीनेशन देके स्कूल जाने भी देते हो और उसके बाद हमारी एडल्ट पॉपुलेशन पूरी तरीके से वैक्सीनेटेड नहीं है तो ज्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है, कोरोना तब भी फैलेगा। इसलिए जरूरी यहाँ पे यह है कि ओवरऑल आप पूरे देश के वैक्सीनेशन का टारगेट करो, और अगर आप पूरे देश के वैक्सीनेशन का टारगेट कर रहे हो तो आप कहते हैं ना ग्रेजुअल फेजेस में चलो। ग्रेजुअल फेजेस में क्यों? क्योंकि अभी के फेज के हिसाब से तो हमारे पास जो एडल्ट पॉपुलेशन है 18 साल से ज्यादा, उसको ही वैक्सीन देने के लिए हमारे पास दवाई नहीं है। तो 12 साल या 5 साल से ज्यादा के बच्चों को क्या ही वैक्सीन दोगे आप? तो बेटर यही रहेगा कि 12 साल से ज्यादा के बच्चों को वैक्सीन देना छोड़ के आप 18 साल से ज्यादा के लोगों को पूरी तरीके से इनोकुलेट करो। क्योंकि वो कंट्रीज जो कि 12 साल से ज्यादा के बच्चों को अभी के लिए वैक्सीन दे रही हैं, उनके एडल्ट इनोकुलेशन रेट भी बहुत ज्यादा है। वहां पे एडल्ट्स को भी वैक्सीन बहुत स्पीड में दी जा रही है, और इंडिया में तो एडल्ट्स को वैक्सीन स्पीड में क्या दी जा रही है, इंडिया में तो एडल्ट ही को नहीं दे पा रहे तो बच्चों को क्या देंगे। तो ऑथर बस यही बताने की कोशिश कर रहा है कि भाई बाकी डेवलप्ड कंट्रीज से अपने आप को कंपेयर मत करो। बाकी डेवलप्ड कंट्रीज जो कि बच्चों को वैक्सीनेशन दे रही हैं, उनके यहाँ पे उन्होंने अपने एडल्ट्स को काफी हद तक वैक्सीनेट कर दिया है, और हम अपने एडल्ट्स को भी वैक्सीनेट नहीं कर पाए हैं, तो बच्चों का लॉजिक अभी घुसेड़ के हम चीजों को बेकार में कंस्ट्रेंट कर देंगे और प्रॉब्लमेटिक कर देंगे। फिर यहाँ पे कोवैक्सीन पे भी बहुत से सवाल उठ रहे हैं। देखिए कोविशील्ड का जो प्रोडक्शन है by Serum Institute of India, ये ठीक ठाक क्वांटिटी में है, बट कोवैक्सीन को ज्यादा क्वांटिटी में भारत बायोटेक नहीं बना पा रहा है। अभी भी कोवैक्सीन की कमी है। कोवैक्सीन की दवाई तो महंगी भी मिलती है बट थोड़ी हल्की मानी जाती है, मतलब कोविशील्ड से थोड़ी हल्की मानी जाती है, इसके साइड इफेक्ट्स कम होते हैं। तो मंथली प्रोडक्शन कोवैक्सीन का बोला गया था कि 6 करोड़ डोजेस होगा, बट हो नहीं पा रहा है। तो कोवैक्सीन की कम सप्लाई के चलते ओवरऑल जो वैक्सीनेशन का पेस है हमारा वो थोड़ा धीमे हो गया। तो कुल मिला के सबसे पहले तो कोवैक्सीन और कोविशील्ड को पैदा करके स्पुतनिक ला के आप पहले एडल्ट पॉपुलेशन को इनोकुलेट करो और उसके बाद स्कूल वगैरह खोलो। क्योंकि बहुत सारे गवर्नमेंटल एक्सपर्ट्स और इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स का ये बोलना है कि अभी भी हम स्कूल को स्टैगर्ड फैशन में खोलना अफोर्ड कर सकते हैं। स्कूल खोलने के जितने फायदा है उससे ज्यादा नुकसान आप कह सकते हो, मतलब स्कूल बंद करने में जितने नुकसान है उससे ज्यादा आप कह सकते हो कि फायदे हैं कि थोड़े दिन बंद रखो, एडल्ट पॉपुलेशन को इनोकुलेट करो, एडल्ट पॉपुलेशन जब नियर कंप्लीशन पहुंच जाए तब बच्चों के लिए इनोकुलेशन आप चालू करो, फेजेस में चीजों को करो, एकदम से आप सबके लिए इनोकुलेशन खोल दोगे तो किसी का भी ढंग से हो नहीं पाएगा। ये सब बातें आप बताएंगे। तो हम लोग वेस्ट को इमिटेट ना करें, वेस्ट को इमिटेट करेंगे तो देखिए वेस्ट के पास रिसोर्सेज हैं, वो अपनी एडल्ट पॉपुलेशन को इनोकुलेट कर चुके हैं। आपको पता है यूके यूएस जैसी कंट्रीज में 55% आबादी को डोजेस मिल चुकी हैं, इंडिया में 10% आबादी को भी 2 डोजेस बड़ी मुश्किल से मिली हैं, और हमको अभी 94.4 करोड़ लोगों को और इनोकुलेट करना है। तो हमारे सामने जो चैलेंज है वो बहुत बड़ा है। तो बेटर यही रहेगा कि वेस्ट को इम्यूलेट करने की बजाय हम अपनी खुद की एक मोडस ऑपरेंडी रखें। और वो मोडस ऑपरेंडी क्या है कि पहले हमारी एडल्ट पॉपुलेशन की वैक्सीनेशन रेट पे हम लोग ध्यान दें, ना कि हम इस बात पे ध्यान दें कि बच्चों का वैक्सीनेशन खोलो। तो चूंकि सितंबर अक्टूबर तक मान लो इन 12 साल से ज्यादा वाले बच्चों की दवाइयां का अप्रूवल मिलता है, तब तक अगर हम 30, 40 या 50% अपनी आबादी को वैक्सीनेट कर पाए दोनों डोजेस के साथ तो और बहुत बेटर होगा। अब यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है, सरकार ने पहले क्या था कि दो डोजेस के बीच का जो गैप था वो एक महीने का था, अब सरकार ने वो गैप 2-3 महीने का कर दिया, तो उसके चलते दोनों डोजेस मिलने में भी काफी समय लग रहा है किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को। जैसे कि मैंने अभी वैक्सीन लगाई 2 दिन पहले, तो मेरी वैक्सीनेशन ड्यू हो जाती है एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद, लेकिन अब मेरी वैक्सीनेशन ड्यू होगी 20-25 अक्टूबर को, अक्टूबर नवंबर में जाके। तो चूंकि सरकार ने यहाँ पे कम वैक्सीन होने की वजह से दो डोजेस के बीच का टाइम लिमिट भी बढ़ा दिया है, तो उसके चलते यहाँ पे डोजेस देर से लग रही हैं। देर से लगने की वजह से प्रॉब्लम यहाँ पे चीजें हो रही हैं। तो बेटर ये रहेगा कि वो focus on our adult population first, then we move on to our children. तो ये था पूरा एनालिसिस। आई होप आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस video को शेयर करिएगा। Thank you for watching friends. I hope आपको चीजें पसंद आ रही हो। अपने व्यू पॉइंट डेफिनेटली नीचे कमेंट बॉक्स में देते रहिए। आपके लिए एक सवाल है, मैंने यहाँ पे वैक्सीन के बारे में काफी बात की है, आपसे बस एक सिंपल सवाल है कि जो कोवैक्सीन है भारत बायोटेक की और ये जो कोविशील्ड है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की, इन दोनों वैक्सीन में फर्क क्या है? ये दोनों वैक्सीन एक ह्यूमन बॉडी में एंटीबॉडीज को किस प्रकार से प्रोड्यूस करती हैं और कैसे हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करती हैं, इसके बारे में एक छोटा सा पैराग्राफ मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के दिखाइए। जो बेस्ट कमेंट है उसको मैं पिन करूंगा। So thank you for watching friends, have a great day, good bye. अपना ध्यान रखिए, बच के रहें और पढ़ाई करते रहें अच्छे से।